दोस्तो अगर आपकी किस्मत अच्छी हो तो यमराजी चागर भी आपको नहीं मार सकते और जैसे कि आप इस कुत्ते की किस्मत देख लो और ऐसी हमारे दुनिया में बहुत से लोग है जिनोंने मौत को छूकर टक से वापस आ गए तो दोस्तो इस वीडियो में देखते हैं कुछ ऐसी खौफ़नाक और चमतकारी घटना तो वीडियो है काफी मज़ेदार तो वीडियो को पूरा जरू देखेगा और चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को भी सस्क्राइब कर लो तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो इस पहले क्लिप में आप एक ओरत को देख सकते हो जो अपने बच्चे के साथ अपने घर पर सो रही है और जैसे की अजगर एक बहुत ही माहिर शिकारी होता है इस ओरत को तो पता भी नी चला कि वो उसके पीछे आ चुका है और ये ओरत अपने बच्चे को नीद में सुलाने के लिए उसे जुलाने लगती है अब कुछ देर तक तो ऐसे ही चलता है परचानक से ओरत को ये अजगर साब दिखाय देता है और वो तुरंट अपने बच्चे को लेकर उस रूम से चली जाती है और जरा आप भी सोची अगर इस माह को पता ही नी चलता कि पीछे अजगर है और वो अपने बच्चे को युही छोड़के दूसरे रूम चली जाती तो उसके साथ क्या होता इस सेकंड ख्लिप में जो आप इस वैक्ति को देख रहे हो ये असल में एक मच्छवारा है और रोज की तरह ये वैक्ति अपने जालों को देखने आया था कि कोई ना कोई मच्छी फसी होगी तो इसका काम चल जाए पर तब ही जब वो एक जाली को चेकिंग कर रहा था तो वो उसे बहुत जादा भारी लगा ये बेचारा मच्छवारा तो मनी मन सोच रहा होगा इस मच्छी को बेच कर पैसा ही पैसा होगा पर असलियत में वो कोई मच्छी नहीं थी बलकि ये था इस मच्छवारे के अचानक से एकदम हवा टाइट हो गई और सच में अगर इस मगरमच ने इस मचवारे को पानी में खीच लिया होता तो इसका तो राम राम सत्य हो जाता पर भाईया की किस्मत काफी अच्छी थी इन्होंने अपने बोट को एकदम तेजी से वहां से भगा लिया और इनके साथ भी जो लोग आये थे वो भी इस चीज़ को देखकर काफी डर गए थे और वो भी यहां से भाग गए दोस्तो किस्मत का खेल कुछ ऐसा होता है कि नामुम्किन को भी मुम्किन कर देता इनसान के जिंदगी में जहां पर यह चाचा चल सकते थे पर पताने इनके दिमाग में उस समय क्या था कि यह रास्ते में चल रहे थे और यहीं उनका सबसे बड़ा भाग्य निकला अब कुछ देर तक तो चाचा को पता है नहीं चला कि आखिर कार उनके साथ हुआ क्या पर धोरे देर में जब उनकी दिमाग की बती जली तो वो इस पूरे घटना के उपर अपना रियक्शन देते हैं और मानो ना मानो इस ड्राइवर के लिए एक लाइक तो बनता है अब गाड़ी चाए आउट आउग कंट्रोल थी तब भी चाचा के उपर उन्होंने नहीं चड़ाया साइट से ले गए दोस्तों ये जो क्लिप अभी आप देख रहो या तिये नेधरलेंड से और यहाँ पर आप देखोगे जरा सी चूक से अपकी जिन्दगी कैसे जा सकती है हमारे भारत की तरह यहाँ भी रेलवे क्रोसिंग में फाटक लगे हुए रहता है और एक लड़का जो इस फाटक में रुका हुआ था उसने सीव एक ही ट्रेन को देखा था और सोचा कि इसके बाद यहाँ से निकल लूँगा और यही गलती इस लड़के की जिन्दगी ले सकती थी जरा मैं दिखाता हूँ आगे क्या हुआ एक दूसरी ट्रेन भी आ रही थी ओपोजिट डिरेक्शन से वो भी बहुत तेज रफतार में पर पहले ट्रेन के कारण लड़के को दूसरा वाला ट्रेन नहीं दिखाए देता है और वो आधे रास्ते तक पहुँच जाता है और यह सिचुएशन बन जाता है लड़के के लिए डू और डाइका या फिर वो वहाँ पर ही रुक के मर सकता था या फिर उसने अपनी चाला की दिखाई और बहुत ही तेजी से साकल को दोड़ा कर वहां से निकल लिया पर जो वो ऐसे हादसों में मिली सेकंड की अगर चूक हो जाए तो इंसान का तो मरना निच्चिं पर तबी बियान को नजर आया कि एक शीप उनके तरह बहुत ही तीजी से बढ़ रहा है और ये शीप कोई छोड़ी मोटी शीप तो नहीं थी बहुत ही जादा बड़ी थी अफ्कुस देर तक तो इन्होंने भी कोशिश किया कि ड्राइवर को समझा दे कि ये लोग यहां प लगता था और साथ ही साथ बाद में यहां पर एक लीगल बैटल भी होता है जहां पर बियान जी करीबन तीन करोड का जुर्माना लगा देते हैं इस शीप के मालिक के उपर सो दोस्तों आशा करूंगा वीडियो काफी पसंद आयोगी वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल क